तो दोस्तों यूएई से रिलेटेड एक बड़ा अपडेट है दोस्तों, और एक इंडिया से रिलेटेड एक बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट तक देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, क्योंकि वर्कर से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है, जो भी न्यूज़ आता है, मैं अपने चैनल पर आपके लिए डालते रहता हूँ। तो पहला जो अपडेट है दोस्तों वो दुबई से रिलेटेड है और इसमें बताया गया दोस्तों कि जो लोग यहाँ पे अनलीगल तरीके से रह रहे हैं वो किसी भी कंट्री का, ठीक है, तो उसको अब बिल्कुल छोड़ा नहीं जाएगा। यहाँ पे ज़्यादा अभी चेकिंग चल रही है। अगर आपका वीज़ा एक्सपायर हो गया है और आप भी, भी यहाँ पे हो दोस्तों तो आप पर बहुत बड़ा मुश्किल हो सकता है। इसलिए आप वीज़ा एक्सपायर हो गया होने से पहले यहाँ से आप चले जाओ, इस कंट्री से चले जाओ तो बेहतर होगा, नहीं तो आपके लिए बहुत बुरी अपडेट है। क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अभी अबू धाबी के अंदर, शारजा के अंदर भी दोस्तों, फुजैरा के अंदर भी, रास अल खैमा, ये सातों स्टेट के अंदर, अंदर दोस्तों अभी बहुत ज़्यादा चेकिंग चल रही है। जो लोग दुबई में यूएई में लीगल रहेंगे उनको पूरा देश से तुरंत बाहर कर दिया जाएगा या तो फिर उनको जेल में रखा जाएगा, नहीं तो ह्यूज अमाउंट फाइन आएगा। पहला। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट अपडेट है दोस्तों, सत्रह लाख भारतीय दोस्तों अपने ग्यारह साल के अंदर, पहले तो आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीनशॉट पर कि ये जो भारतीय विदेश मंत्री जयशंकर ने एक अभी एक दिन पहले ही बयान दिया है, उसमें बताया कि इस साल दोस्तों सत्तासी हज़ार भारतीय ने अपना भारत का नागरिकता छोड़ा, मतलब अदर कंट्री में जाकर बस गए इस साल, मतलब अभी एक साल भी नहीं हुआ है दोस्तों, एक साल के अंदर अंदर मतलब सत्तासी हज़ार, ठीक है, सतासी हज़ार दोस्तों भारतीय अपना देश छोड़ के अदर कंट्री में चले गए हैं। और पिछले दोस्तों ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह से अब तक दोस्तों इस, इसमें डाटा में बताया गया है, क्लियरली आप भी पढ़ सकते हो। इस बयान में एक खलबली सी मचाया गया, क्योंकि जब कोई भी डाटा आता है तब हम लोग को पता चलता है कि आखिर क्या हो रहा है। क्योंकि परसों दिन, परसों जो दोस्तों विदेश मंत्रालय ने दोस्तों ये जारी किया बयान और बताया गया है कि दो हज़ार ग्यारह से अभी तक दोस्तों सत्रह लाख भारतीय दोस्तों इंडियन जो अपने मुल्क को नागरिकता छोड़ चुके हैं, मतलब अदर कंट्री में चल गए हैं। तो एक ऐसा ये है दोस्तों कि आप दो कंट्री का नागरिकता नहीं रख सकते हैं। इसलिए दोस्तों भारत के लोग यहाँ से क्यों जा रहे हैं I don't know. ये खबर के बाद एक अजब सा पूरे इंडिया में लोग सोचने पे मजबूर हो गए कि आखिर क्यों भारत छोड़ के लोग अदर कंट्री में जा रहे हैं। आपके पास कुछ राय है, कुछ इसके बारे में नॉलेज है, नीचे कमेंट सेक्शन में अपना राय ज़रूर बताएं कि आखिर ऐसा क्यों, क्योंकि ये कोई लोकल डाटा नहीं है, ये गवर्नमेंट का डाटा है। क्योंकि नागरिकता छोड़ने का मतलब है कि उन लोगों के पास पूरा डाटा होता है और ऐसे कितना छोड़े वो तो किसी के पास पता नहीं है। बट दोस्तों गवर्नमेंट का ऑफिशियली बयान है कि सत्रह लाख लोगों ने भारत को से छोड़कर अदर कंट्री में जाकर बस गए हैं। तो ये सब अपडेट सुनता हूँ दोस्तों तो मुझे भी दुख होता है एक भारतीय के नाते कि आखिर ऐसा क्यों, जबकि अभी भारत पहले के मुकाबले बहुत अच्छा चल रहा है, हर चीज़ अच्छा हो रहा है, उसके बावजूद आखिर ऐसा क्यों हो रहा है।